आज मुझे कुछ अलग ही चैलेंज मिला है। मुझे मिली हैं ये दो कॉपियाँ हाथ से लिखी हुई। मैं आपको कुछ दिखा देता हूँ। ये दोनों कॉपियाँ हैं जो मेरे बच्चों की हैं और एक कॉपी पे कुछ इस तरह का हिंदी में लिखा हुआ आप पढ़ सकते हैं। दूसरी कॉपी में कुछ इस तरह से राइटिंग है। और मुझे ये चैलेंज मिला है कि आप इन कॉपियों के राइटिंग को डिजिटल में convert करो, यानी इनको scan करके, ये जो हिंदी में है, इंग्लिश में है, इनको scan करके हमको डिजिटल करना है। ऐसे नोट्स आपके पास भी बहुत लोगों के पास होंगे। कुछ लोग परीक्षाओं की तैयारी कर रहे होंगे, कंपटीशन परीक्षाओं की तैयारी कर रहे होंगे, उन्होंने बहुत सुंदर सुंदर नोट्स हाथ से लिख के बनाए होते हैं और वो चाहते हैं कि भाई ये जो नोट्स हैं ये डिजिटल में convert हो जाए। तो क्या ये नोट्स डिजिटल में convert हो सकते हैं? अगर ये 90% या 80% भी डिजिटलाइज हो जाएं तो बाकी का काम तो हम बहुत आसानी के साथ में कर लेंगे। लेकिन इन नोट्स को convert करने के लिए कुछ चीज़ों का विशेष ध्यान रखना है। इस वीडियो में हम यही चैलेंज पूरा करने वाले हैं कि हम इन नोट्स को डिजिटल करेंगे, हाथ से लिखे हुए नोट्स को, और साथ में क्या चीज़ों का ध्यान आपको रखना है, क्या आपको स्कैनर चाहिए, मोबाइल फ़ोन चाहिए और किन software की ज़रूरत आपको पड़ेगी, ये जानने वाले हैं इस वीडियो में। तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा, बहुत काम का होने वाला है। तो नमस्कार, मैं Abhimanyu Bhardwaj आपका स्वागत करता हूं mybigguide smart class में। और इस चैनल पर मैं हमेशा आपके लिए ऐसे ही कंटेंट लेकर आता रहता हूं। तो अगर आपको इस तरह के कंटेंट अच्छे लगते हैं तो ये चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा, बताइएगा कि ये वीडियोस आपको कैसे लगते हैं। पुराने वीडियोस नीचे डिस्क्रिप्शन में सारे पड़े हैं, प्लेलिस्ट दे रखी है, जाकर देखिए, बहुत सारे ज्ञान की चीज़ें आपको मिलने वाली हैं। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो सीधी सी बात है कि अगर किसी भी पेपर को, किसी भी नोट्स को computer के अंदर ले जाना है तो इनपुट डिवाइस की ज़रूरत पड़ेगी, और वो इनपुट डिवाइस कोई भी हो सकती है, आपका स्कैनर हो सकता है, आपके पास अगर कोई फ़ोन हो तो वो भी हो सकता है, उससे आप photo खींच के उसको computer के अंदर ले जा सकते हैं। लेकिन कॉपी के लिखे हुए को scan करने के लिए आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि ये जो scan आपको करना है वो आपको ग्रे स्केल में करना है। यानी अभी तक जो भी हम scan कर रहे थे, जो बुक्स को ले रहे थे या हम प्रिंट आउट को ले रहे थे, वो पहले से ग्रे था। आपको मैं दिखा देता हूँ कि कितना अंतर होता है इन दोनों चीज़ों में। देखिए, पिछले दो वीडियोस में हमने एक एक्सेल की शीट के लिए यहाँ पे एक प्रिंट आउट लिया था जो पहले से एक ब्लैक निकला हुआ था। उसके बाद में हमने ये बुक ली थी, इसको भी हमने scan किया था और यहाँ पे भी जो प्रिंट आउट आप देख रहे हैं वो भी ब्लैक है, यानी जो text है वो ब्लैक में है। लेकिन यहाँ पर जो कॉपी है हमारे पास में, उसमें जो इंक यूज़ हुई है वो ब्लू इंक यूज़ हुई है। पीछे कॉपी का जो बैकग्राउंड है उसमें लाइनें भी दे रखी हैं और उसके साथ में कहीं-कहीं पर ब्लैक इंक का भी इस्तेमाल किया गया है। तो इसको scan करने के लिए ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि ये ग्रे स्केल में होना चाहिए, तभी जो एआई सिस्टम है, जो ocr system है, वो प्रॉपर तरीके से वर्क कर पाएगा। तो चलो देख लेते हैं जल्दी से कैसे करते हैं इसको। तो हम यहाँ पे अभी फ़िलहाल के लिए स्कैनर यूज़ कर रहे हैं, उसके बाद हम मोबाइल फ़ोन का भी यूज़ करेंगे। मतलब दो तरीके से मैं आपको ये चीज़ें बताने वाला हूँ, पूरा वीडियो देखना।
तो सबसे पहले हम अपने स्कैनर की एप्लीकेशन को ओपन करेंगे और यहाँ पे हम इमेज स्कैनर पे जाएंगे, देन इसको हम ओपन कर लेंगे। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको चेंज करनी हैं जो पहले आप रेगुलर scan कर रहे थे, उसके बजाय आपको क्या-क्या बदलना है। अगर आपके स्कैनर के एप्लीकेशन में वो फीचर्स दिए गए हैं तो ध्यान दे लीजिए। तो मैंने आपको बताया था यहाँ पे हम प्री scan को सेलेक्ट करेंगे क्योंकि हम एक बुक ले रहे हैं जिससे हमें पता चल जाएगा कि हम कितना एरिया scan करने वाले हैं। दूसरा, हम यहाँ पे scan टाइप में जो हम कलर ले रहे थे उसकी जगह हमको यहाँ जाना है ट्रू ग्रे या ग्रे स्केल कलर पर, जिससे वो ब्लैक एंड वाइट scan होगा। तो आपके जो लेटर हैं जो बुक में लिखे हुए हैं, जो कॉपी में लिखे हुए हैं, वो बहुत अच्छे से शार्प दिखाई देंगे। सो ये एक चेंज कर लेना है, कलर की बजाय आपको यहाँ पे ग्रे कर लेना है। उसके बाद ब्राइटनेस और कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा-थोड़ा बढ़ा लेना है, जिससे अंदर की जो कॉपी के ऊपर कुछ डस्ट टाइप होती है जो स्कैनिंग में बहुत अच्छे से आती है स्पष्ट होके, वो थोड़ी सी उठ जाएगी। तो यहाँ पे ये जो स्टार्टिंग में था, यहाँ पे ये ज़ीरो था, मैंने इसको बढ़ा के यहाँ पे थर्टी पे कर लिया है। अब ये एक बार करने के बाद में हम इसे scan करेंगे और प्री scan को चेक करके देखेंगे। तो ये सारी सेटिंग करने के बाद ये यहाँ पे कुछ इस तरह का दिखाई दे रहा है। तो अभी ये बहुत ज़्यादा लाइट आ रहा है, मैं इसको थोड़ा सा और डार्क कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे दोबारा से इमेज की सेटिंग पे जाता हूँ और ब्राइटनेस को थोड़ा सा कम कर लूँगा। तो मैं इसको थर्टी से ट्वेंटी पे सेट कर लूँगा। ठीक है, एक बार फिर से scan करूँगा, प्री scan चेक करूँगा। देखो अब ये लेटर पहले से ज़्यादा स्पष्ट दिखाई देने लग गए हैं। अब मुझे क्या करना है कि इस पेज को scan कर लेना है, जितनी मेरे को लेनी है जो। तो अब मुझे क्या करना है, इस पेज को scan कर लेना है। एक्स्ट्रा एरिया को मैं यहाँ से थोड़ा-थोड़ा हटा लूँगा इस तरह से, और यहाँ से scan बटन पे क्लिक करूँगा। सो अभी आप देखो कि हमारे पास ये जो पेज है और उसके जो लेटर हैं वो ब्लैक कलर में आ गए हैं, बहुत ही अच्छे दिख रहे हैं। पेज पूरी तरीके से क्लियर हो गया है। अब इस पेज को हम कहीं पर भी सेव कर लेंगे। सो मैं यहाँ पे पेज थ्री के नाम से इसको सेव कर लेता हूँ। मैंने ये पेज सेव किया। अब हमें क्या करना है, हमें गूगल ड्राइव को ओपन करना है। देखिए यहाँ पे पहले मैंने एक बुक का जो पेज था वो scan किया था, तो वो यहाँ पे है। और यहाँ से मैं न्यू पे जाऊँगा, फाइल अपलोड के ऑप्शन पे जाऊँगा और यहाँ से जो अभी पेज थ्री में हमने अपलोड किया है उस पर हम क्लिक करेंगे तो ये पेज गूगल ड्राइव में अपलोड हो जाएगा कुछ ही सेकंड्स में। अब इसको क्या करना है, राइट क्लिक करना है, ओपन विद करना है, गूगल डॉक पे जाना है। सो यहाँ से ये पेज जितनी देर में गूगल डॉक ओपन होगा उतनी देर में ही जो इमेज है वो text में convert हो जाएगी। क्या हुआ, नहीं हुई? बिल्कुल हुई है। अब नीचे स्क्रॉल करिए, यहाँ पे आप देखिए कि जो इमेज के अंदर जो हिंदी लिखी गई थी वो यहाँ पे convert होके आ गई है। बस आपको क्या करना है, यहाँ पे थोड़ा सा जो फॉन्ट है, फॉन्ट का साइज़ है उसको सही कर देना है और यहाँ से कलर को ब्लैक कर देना है। आप देखो ये सारी जो हिंदी पेज के ऊपर लिखी गई थी वो यहाँ पे नीचे आ गई है।
हो सकता है कि इस हिंदी में थोड़ा बहुत कहीं पे मिस्टेक हो तो एक बार आप पढ़ लीजिएगा कि क्या मिस्टेक है, और उसके बाद जहाँ जहाँ आप इसको सही करना चाहते हैं वहाँ वहाँ आप इसको ठीक कर सकते हैं। तो ये तो तरीका हो गया आपके पेज की जो लिखे हुए चीज़ें हैं उनको ocr के थ्रू convert करने का, text में उसको डिजिटलाइज करने का। अगर बहुत सुंदर सुंदर राइटिंग है आपका तो तो बिल्कुल एकदम परफेक्ट तरीके से ये सारी चीज़ें होने वाली हैं, और अगर आपका राइटिंग थोड़ा सा इधर उधर जाता है तो फिर आपको थोड़े से बदलाव करने पड़ेंगे। तो अब मोबाइल फ़ोन से ये सारी चीज़ें कैसे हो सकती हैं, चलिए वो भी समझ लेते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास वही कॉपी है जिसमें हिंदी में लिखा हुआ है पेन से, और ये लिखा हुआ हम कैसे convert कर पाएंगे समझ लेते हैं। यहाँ पे रस की परिभाषा लिखी है, रस क्या होता है। सो, इसके लिए हम यूज़ करेंगे यहाँ पे गूगल ट्रांसलेट को। गूगल ट्रांसलेट में यहाँ नीचे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा हिंदी भाषा का, मतलब किस भाषा से आपको convert करना है और किस भाषा में करना है। तो यहाँ पे आप जो भाषा लेना चाहें वो भाषा ले सकते हैं। बहुत लोग इंग्लिश लेते हैं तो मैं भी यहाँ पे इंग्लिश ले लेता हूँ। एंड इसके बाद आपको यूज़ करना है कैमरा ऑप्शन। कैमरा ऑप्शन से सिर्फ आपको एक बार में उस पेज का एक फ़ोटोग्राफ लेना है। तो मैं यहाँ पे इसको scan करने वाले ऑप्शन पे जाता हूँ। यहाँ पे आपको scan करने का ऑप्शन मिलेगा, ये इस जगह पे, और ये कैमरे का ऑप्शन मिलेगा। तो कैमरे से एक photo ले लीजिए बस पेज का, आपको कुछ नहीं करना है। तो मैं इसका एक photo ले लेता हूँ। ये जैसे आप photo लेंगे तो यहाँ पे कुछ ब्लॉक्स आपको दिखाई देंगे। इन ब्लॉक्स को आपको स्क्रैच करना है, जिन भी शब्दों को आप हिंदी में ट्रांसलेट करना चाहते हैं। तो ये मैंने स्क्रैच कर लिया। एंड जैसे आप स्क्रैच करके यहाँ पे टैप करेंगे तो आप देखेंगे वो सारा जो कुछ आपने यहाँ कॉपी में लिखा है वो सब यहाँ पे डिजिटल रूप में आपके सामने आ जाएगा। नीचे आप देखेंगे कि उसको इंग्लिश में भी convert करके दिखाएगा, और तीसरा आप यहाँ पे देखेंगे कि उसको इंग्लिश में भी convert करके दिखाएगा। तो ये जो ऑप्शन है वो बहुत ही यूज़फुल ऑप्शन है। गूगल ट्रांसलेट की मदद से आप हाथ से लिखे हुए मैटर को भी डिजिटल में convert कर सकते हैं और कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। इस मैटर को बस आपको कॉपी करना है, तो यहाँ पे ये जो आइकन आपको दिख रहा है ये वाला, इस पर टैप करिए, नीचे आपको देख के मिल जाएगा कि ये जो text है वो कॉपी हो चुका है और आप इसको अब किसी को भी भेज सकते हैं। सो एक बहुत यूज़फुल ऑप्शन है। तो ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। आप कमेंट करके आपको ये बताना है, थोड़ी सी आपकी जिम्मेदारी है कि आपको और किन टॉपिक्स पे वीडियो चाहिए, कहाँ आपको परेशानी आती है, जो डेली बेसिस के आपके काम होते हैं ऑफिस में, कौन सी चीज़ आपको बहुत ज़्यादा परेशान करती है। मैं कोशिश करूंगा कि उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको जल्दी से जल्दी दूँ। सो मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।